आज हम बनाएंगे बड़ी हेल्दी सी सैंडविच। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही यम लगती है। और चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। यहाँ हमने Paneer लिया है 200 ग्राम। इसे हम थोड़ा मैरिनेट करेंगे। थोड़ा डालेंगे नमक, थोड़ी सी हल्दी। हम Kala namak का भी इस्तेमाल करेंगे तो नमक थोड़ा सा एडजस्ट करके अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। अब डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्ची, थोड़ा चाट मसाला डालेंगे, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। अब डालेंगे इसमें गार्लिक एंड ऑनियन powder. ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो अवॉइड भी कर सकते हैं। और अगर powder अगर इसका नहीं हो तो आप घस के भी पेस्ट को भी इसमें डाल सकते हैं। अब थोड़ा डालेंगे हम तेल और Paneer को अच्छे से मसाज कर देंगे जिससे मसाले अच्छे से मिल जाए और Paneer में कोटिंग आ जाए। इस तरह से आप कोट कर सकते हैं। मसाला में बहुत ज़्यादा लगाना नहीं है। मक्खन बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो यहाँ पे ऑलिव ऑयल या कोई प्लांट ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको हम हल्का सा टोस्ट कर लेंगे। Paneer को हम चारों तरफ से टोस्ट कर लेंगे अच्छे से। इसे हाई फ्लेम में बिल्कुल भी टोस्ट ना करें तो मसाले बिल्कुल जल जाएंगे। और अगर butter देते हैं तो Paneer का टेस्ट बिल्कुल बहुत ही अच्छा टेस्टी हो जाता है। तो बिल्कुल ऑप्शनल है, ये आप पे बात है। अब इसी सेम मक्खन में, सेम मसाले में जो हमने यहाँ पे टोस्ट किया था, इसी में हमें बिना एक्स्ट्रा लगाए हमें ब्रेड को, यहाँ हमने गार्लिक ब्रेड लिया है, इसे हम टोस्ट कर लेंगे। देख रहे हैं बहुत ही अच्छा हुआ है। हल्का सा प्रेस करके टोस्ट कर लेंगे ये। एक बार टोस्ट हो जाए इसे हम निकाल लेंगे अपने प्लेटफॉर्म पे। अब लेना है मैरिनेट Paneer जो हमने मैरिनेट किया था, इसे हम कट कर लेंगे। अपने मनपसंद शेप आप दे सकते हैं। यहाँ मैंने थोड़ा लंबा डाला है, काटा है यहाँ पे। आप चाहे तो छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं, बिल्कुल ही अच्छा लगता है। अब ब्रेड पे स्प्रेड करेंगे हम। यहाँ पे टमाटो केचप में स्प्रेड कर रही हूँ, अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं, नहीं तो आप कुछ और स्पाइसी यहाँ पे भी स्प्रेड कर सकते हैं, ग्रीन चटनी स्प्रेड कर सकते हैं। ये बिल्कुल आप पे है कि आप क्या यहाँ पे स्प्रेड कर रहे हैं। अब मैं यहाँ लगाऊंगी थोड़ा सा लेटस लीफ। यहाँ पे आप कोई भी ग्रीन लीफ ही आप ले सकते हैं, इसे टेस्ट और क्रंच बहुत ही अच्छा आता है। अब डालेंगे हमने जो Paneer को कट करके रखा था उसे हम यहाँ पे डाल देंगे। यहाँ पे सजा लें अच्छे से। अब मैंने ऑनियन के यहाँ पे लच्छे काट रखे हैं, या आप कह सकते हैं यहाँ पतले पतले काट रखे हैं, इसे स्प्रेड कर देंगे। थोड़ा टमाटर को सीड्स हटा के इसके भी हमने लंबे लंबे यहाँ पे काट लिए हैं। अब मैं यहाँ पे लगा रही हूँ स्पाइसी चटनी, ये आप चाहे लगा सकते हैं, अवॉइड भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे यहाँ कस्टमाइज़ कर सकते हैं।
अब मैं यहाँ डाल रही हूँ थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी काली मिर्ची डालेंगे जो हमने वेजेस लगाया है यहाँ पे। अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ फेटा चीज़, ये बिल्कुल ऑप्शनल है बट ट्रस्ट मी अगर आप डालते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चाहे तो क्रीम चीज़ का भी यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं या शावर क्रीम भी आप ले सकते हैं इसको यहाँ पे डालने के लिए। तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो चुका है। अब इसको हम कवर कर देंगे अपने ब्रेड के संग में इस तरह से। अब यहाँ मैंने लिया है लेटस लीफ और चेरी टमाटो। इसे हम इस तरह से टूथपिक में लगा देंगे तो बहुत ही अच्छा लगता है देखने में और बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है। और इस तरह से करके हम यहाँ पे स्लाइस काट लेंगे छोटे छोटे पीसेस में, जो बहुत इजी होता है ग्रैब करने के लिए। यहाँ हमने subway बनाया है बट बहुत इजी तरीके से बनाया है और स्मॉल पोर्शंस में पोर्शंस में आप दे सकते हैं, सर्व कर सकते हैं। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें।